ईंटों से बने पैटर्न, भाग एक, Brick पैटर्न्स, पार्ट वन। आज हम जानेंगे कि ईंटों की सहायता से पैटर्न भी बनाए जा सकते हैं और ईंटों के बने पैटर्न का प्रयोग कहाँ और किस लिए किया जाता है।
ईंटों के आकार, नाप और कैसे बनती है, ये जानकर भी हम अभी तक ईंटों से सुंदर सुंदर डिज़ाइन नहीं बना पाए हैं। किसी दिन ईंटों से सुंदर सुंदर डिज़ाइन बनाते हैं ना?
ईंटों के बारे में सारी बातें तो मुझे भी अब याद हो गई हैं। जैसे ईंट मिट्टी को पकाकर बनाई जाती है, जिससे कंस्ट्रक्शन वर्क या निर्माण कार्य किया जाता है। और ईंट घनाभ यानी क्यूबॉइड के आकार की होती है। ईंट में छह सतह और बारह किनारे होते हैं और ईंट के सभी किनारे और सतह सीधी होती हैं। पर इस जानकारी का असली मज़ा तब आएगा जब हम इनसे कुछ बना कर देखें।
ईंटों के इस्तेमाल के बारे में और जानकारी कहाँ से पता चल सकती है? मुझे और जानना है।
क्यों ना इंजीनियर सर के पास चलें और उनसे पूछें?
हाँ चलो, उन्हीं के पास चलते हैं।
नेहा और वंदना, कैंटीन देखने आए हो?
नहीं सर, हम ईंटों के इस्तेमाल के बारे में जानना चाहते हैं।
ईंटों के उपयोग के बारे में मैंने आपको बताया तो था कि ईंटों का उपयोग निर्माण कार्य यानी कंस्ट्रक्शन वर्क में किया जाता है। ईंटों से दीवारें, फर्श, छत, खिड़कियाँ ये सब बनाए जा सकते हैं और ईंटों से ही इनमें सुंदर सुंदर डिज़ाइन भी बनाई जा सकती हैं और ईंटों के बने पैटर्न कई जगह प्रयोग किए जाते हैं। असल में कंस्ट्रक्शन वर्क में जहाँ भी ईंटों का प्रयोग किया जाता है, वहाँ पर कोई ना कोई पैटर्न ज़रूर प्रयोग में लाया जाता है।
क्या साधारण दीवार में भी पैटर्न का प्रयोग होता है?
हाँ, साधारण दीवार बनाने में भी पैटर्न का प्रयोग किया जाता है। देखिए ये दीवार, यह कई ईंटों का प्रयोग करके बनाई गई है। इस दीवार को बनाने में ईंटों को एक के ऊपर एक रखा गया है, पर इसमें एक खास तरह के पैटर्न को चुना गया है। क्या आप दीवार बनाने के लिए कोई और पैटर्न सुझा सकती हो?
हाँ सर, ये तो आसान होगा। क्यों ना हम ईंटों को एक दूसरे के ऊपर रखते जाएँ। इससे भी तो एक पैटर्न तैयार हो जाएगा।
बिल्कुल सही कहा आपने। अब देखिए ये आपके चुने हुए पैटर्न से बनाई हुई दीवार है और ये मेरे चुने हुए पैटर्न से बनाई हुई दीवार है। आपको क्या लगता है, कौन सी दीवार ज़्यादा मज़बूत है?
दोनों ही दीवार एक ही तरह की ईंटों से बनी है तो दोनों समान रूप से मज़बूत होनी चाहिए।
आप इन दोनों को धक्का मारकर क्यों नहीं देख लेती?
देखा आपने, इस खास पैटर्न की वजह से दीवार की मजबूती पर भी फ़र्क पड़ता है।
इसका मतलब ईंटों के प्रयोग में पैटर्न भी एक महत्वपूर्ण हिस्सा है।
हाँ, जब हमको दीवार को मोटा बनाना होता है, तब हम अलग पैटर्न का प्रयोग करते हैं और पतली दीवार बनाने के लिए अलग पैटर्न का प्रयोग करते हैं।
ईंटों के पैटर्न को और कहां-कहां इस्तेमाल करते हैं?
ईंटों का प्रयोग करके हम जाली भी बना सकते हैं।
जाली क्या होती है?
दीवार में हवा के आने जाने के लिए जो छेद छोड़े जाते हैं, उन्हें जाली कहा जाता है। देखिए, जैसे हमने भी आपकी कैंटीन की दीवार में कुछ जाली बनाई है, ऐसी ही बहुत सी जाली आप इमारतों में देख सकते हैं। देखिए, मैंने इस जाली में एक पैटर्न बनाया है। इसी तरह आप इमारतों की जालियों में बहुत सुंदर सुंदर पैटर्न देख सकते हैं।
अब तो मुझे नहीं लगता कि ईंटों के पैटर्न से कुछ और बचा है।
ईंटों के ज़रिए बहुत तरह के पैटर्न बनाए जा सकते हैं और ईंटों के पैटर्न को निर्माण कार्य, कंस्ट्रक्शन वर्क में कई जगह प्रयोग किया जा सकता है।
सर, आपने जो भी आज हमें बताया उसको एक बार रिपीट कर दीजिए, हमारी क्लास का टाइम होने वाला है।
मैंने आपको बताया कि ईंटों की सहायता से बहुत तरह के पैटर्न बनाए जा सकते हैं। ईंटों के पैटर्न फर्श को सुंदर बनाने के लिए प्रयोग किए जा सकते हैं। ईंटों के पैटर्न से दीवार को मजबूती प्रदान की जा सकती है।
धन्यवाद सर, लेकिन अभी और भी जानने की इच्छा है। आप हमें ईंटों के सुंदर सुंदर पैटर्न बनाकर दिखा सकते हैं?
इतना समय तो मेरे पास नहीं है और ना ही इतनी ईंटें हैं, पर मैं एक काम कर सकता हूँ। मुझे जब भी कहीं ईंटों का सुंदर पैटर्न दिखाई देता है तो मैं उसका फ़ोटो निकाल लेता हूँ। मेरे पास ईंटों के बने पैटर्न के बहुत से फ़ोटो की एक फ़ाइल है। आप चाहो तो मैं आपके लिए कल ला सकता हूँ।
हाँ सर, प्लीज़ कल लेकर आइए। कल हम ईंटों के पैटर्न के बहुत से उदाहरण देखेंगे।